पूरा देश चुनावों में बिजी था, ऐसे में एक बड़ी खबर दब गई। ये खबर इतनी शानदार है कि तस्वीरें आपको भी खुश कर देंगी। दरअसल भारत ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए एक मिसाइल को इतना ताकतवर बना दिया है जिसने चीन को भी पागल कर दिया है। भारत की ये मिसाइल हवा में जाकर अचानक समंदर में घुस जाती है और छुपी हुई दुश्मन सबमरीन्स के परखच्चे उड़ा देती है। वैसे तो समंदर में घुसकर मारने वाली ऐसी मिसाइलों को टॉर्पीडो कहा जाता है, लेकिन भारत ने अपनी स्वदेशी टॉर्पीडो को भयानक शक्तिशाली बना दिया है। आमतौर पर टॉर्पीडो तीस किलोमीटर या फिर ज्यादा से ज्यादा चालीस किलोमीटर तक दुश्मन सबमरीन्स को तबाह कर सकती है, लेकिन D R D O ने अब लंबी दूरी की supersonic anti submarine missile का सफल परीक्षण कर लिया है। इस मिसाइल का पूरा नाम है supersonic missile assisted release of torpedo. आप इसे स्मार्ट भी बोल सकते हैं। भारत ने अब SMART missile की रेंज छह सौ तैंतालीस प्लस बीस किलोमीटर कर दिया है, यानी मिसाइल छह सौ तैंतालीस किलोमीटर तक सुपरसोनिक स्पीड में जाएगी। उसके बाद टॉर्पीडो इसी स्पीड का फायदा उठाकर बीस किलोमीटर तक पानी में जा सकता है। इससे दुश्मन को यह आइडिया नहीं लगेगा कि मिसाइल से हमला हुआ है या फिर टॉर्पीडो से। भारत ने टॉर्पीडो और मिसाइल की शक्तियों को मिला दिया है। भारत की यह SMART missile बारह सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दुश्मन की तरफ बढ़ती है। इस मिसाइल की नाक पर पचास किलो वजनी विस्फोटक लगाया जाता है। भारत की स्मार्ट टॉर्पीडो मिसाइल अब सबमरीन्स के साथ साथ बड़े जहाजों और युद्धपोतों को भी पानी में दफन कर सकती है। जबरदस्त नेविगेशन की वजह से स्मार्ट टॉर्पीडो मिसाइल बीच में ही रास्ता बदल लेती है, ताकि टारगेट मूव भी कर रहा हो तो उसके बावजूद उसके बचने की गुंजाइश खत्म हो जाए। सबसे मजे की बात यह है कि चीन ने हाल ही में ऐलान किया था कि वो तेजी से सबमरीन्स बना रहा है। चीन की सबमरीन्स की संख्या अभी छियासठ है, लेकिन दो हज़ार तीस तक ये संख्या छिहत्तर हो जाएगी। लेकिन भारत चीन से ज्यादा स्मार्ट निकला। भारत ने स्मार्ट टॉर्पीडो मिसाइल बना दी। अब तो ये भी कहा जा रहा है कि भारत इस स्मार्ट टॉर्पीडो मिसाइल को चीन के दुश्मन देशों को भी बेच सकता है, ठीक वैसे ही जैसे फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल दी गई है।